हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel. So guys, आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी कोट कॉलर कॉट सेट की कटिंग स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप। साथ में हम इस वीडियो में दिखाएंगे कि फैक्ट्रीज़ में काज बटन किस तरह से किया जाता है, जो बड़ी-बड़ी मशीनें होती हैं। सो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें एंड चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हमेशा इस तरह की यूज़फुल वीडियो पोस्ट होती रहती हैं। सो गाइज़, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और नेक्स्ट भी जितनी वीडियो आ रही है अब मैं सब रिक्वेस्टेड वीडियो पोस्ट करूंगी, तो आप मेरे चैनल पर बने रहिए, हो सकता है आपकी रिक्वेस्ट भी पूरी हो जाए। अब देखिए, ये जो कोट सेट का मेजरमेंट है वो आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये हमारा सिंपल कुर्ती का मेजरमेंट है, बाकी जो हम लूजिंग ऐड करेंगे वो मार्किंग के टाइम हमने ऐड कर लेनी है। अब ये कोट सेट बनाने के लिए देखिए टोटल हमने साढ़े चार मीटर फैब्रिक ले लिया है। दो मीटर में हमारी पैंट बन जाएगी और ढाई मीटर के अराउंड हमारा जो शर्ट है वो बन जाएगी। तो यहाँ पर मेरे पास ढाई मीटर है, पैंट मैंने इसकी बना ली है। तो किनारे वाली साइड से देखिए मैंने इसको डबल फोल्ड किया है और ये पचास इंच है, यानी हमारा ढाई मीटर कपड़ा है। और इसका जो अरज़ है वो बिल्कुल नॉर्मल है, ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पर लगभग इकतालीस इंच हमारे कपड़े का बना है। तो कम अरज़ का फैब्रिक भी होगा तब भी आपका अच्छे से बन जाएगा। अब देखिए सबसे पहले हमने क्या करना है, किनारे वाली साइड से यानी कपड़े को चौड़ाई में हम फोल्ड कर लेंगे दोनों किना, किनारी मिलाते हुए इस तरह से। इसके बाद इसको हम एक बार और फोल्ड कर लेंगे। अब सबसे पहले हमने इसमें से अपनी स्लीव की लेंथ निकाल ली है। तो मैं यहाँ पर लगभग ट्वेंटी वन इंच की लेंथ पर स्लीव की लेंथ निकाल रही हूँ। तीन इंच का हमारा कफ आ जाएगा। तो आपको कफ की लेंथ जितनी भी रखनी है उसको माइनस करते हुए अपनी स्लीव की लेंथ ले लीजिए। और जो आर्म होल है वो मेरा टेन इंच है। अब यहाँ से और नीचे से तीन इंच पर मार्क करके सिंपल हम अपना आर्म होल का शेप दे देंगे। उसके बाद मोरी की जो चौड़ाई है वो मैं नौ इंच ले रही हूँ, आप पूरा दस इंच भी ले सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर इनर स्लीव की मार्किंग करके इसकी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ देखिए मैंने कटिंग कर ली है और दो लेयर में एक्स्ट्रा कटिंग भी कर ली है जो फ्रंट में आएगी। इसके बाद ये जो लेंथ है वो 21 इंच है, एक इंच इसमें से माइनस हो जाएगा और मैं जो कफ है वो तीन इंच लगाऊंगी। अब आप देख लीजिए जितना भी आपको कफ लगाना है, टोटल स्लीव की लेंथ आपको कितनी रखनी है वो इस तरह से आप एडजस्ट कर सकते हैं कफ की लेंथ और स्लीव की लेंथ को। इसके बाद देखिए जितना भी हमारा कपड़ा बचा है ढाई मीटर में से, यानी आधा मीटर की लेंथ तो हमने स्लीव की निकाल ली है, बाकी दो मीटर कपड़े को इस तरह से फिर से हमने चौड़ाई में फोल्ड करना है, यानी दोनों किनारे मिलाते हुए। इसके बाद इसको फोर फोल्ड कर लेना है इस तरह से। अब यहाँ पर आप देखेंगे ये ऊपर की जो लेयर है मैं छोटी रख रही हूँ, तो मैं यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो जाए। मेरी तरफ कपड़े की बंद वाली साइड है और यहाँ पर हमारे कपड़े की खुली साइड है जहाँ चार लेयर हैं।
अब देखिए जो ऊपर की लेयर है वो मैंने 36 इंच रखी है क्योंकि फ्रंट से मुझे हाई चाहिए और बैक से मुझे लो चाहिए, तो बैक जो है वो 41 इंच है और फ्रंट की जो साइड है वो मैंने 36 इंच रखी है। आप इस शर्ट की लेंथ इक्वल भी रख सकते हैं आगे पीछे से, बट यहाँ पर अगर आप और शॉर्ट करना चाहते हैं फ्रंट वाला पार्ट तो इस तरह से इसकी लेंथ को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए मैंने जो फ्रंट वाला हाई है वो मैंने 36 इंच लिया है और बैक का जो लो वाला पार्ट है वो मैंने 41 इंच लिया है। तो इस तरह से हमने कपड़े को बिछा लेना है। इसके बाद यहाँ से जो हमारी फोल्ड वाली साइड है इसको बीच में से कट करके दो में डिवाइड कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है छोटा और ये बैक वाला जो है वो बड़ा है। तो बैक वाले पार्ट को मैं सीधा करके रखूँगी ताकि आपको वीडियो में एक एक चीज़ क्लियर समझ आ जाए और फ्रंट वाला पार्ट जो है वो मैं रॉन्ग साइड में ऐसे करके रखूँगी, इस पर हम मार्किंग करेंगे। तो ये यहाँ से हमने फ्रंट वाले पार्ट में दो इंच पर मार्क करना है, जहाँ से किनारे वाली साइड है यानी जहाँ से खुला है वहाँ से हमने डेढ़ इंच की दूरी पर मार्क कर लेना है। सीधा करके कर लेंगे इंची टेप से इस तरह से। अब ये डेढ़ इंच को हमने अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। तो यहाँ से इस तरह से पकड़ेंगे, फोल्ड करते हुए जो बैक वाला पार्ट है इसकी फोल्ड वाली साइड पर यहाँ बिल्कुल बराबर मिलाकर रखना है इस तरह से। और ऊपर वाली साइड है यहाँ से जो नीचे वाला पार्ट है वो मैंने ऊपर की तरफ एक इंच निकाल दिया है। अब इनकी कटिंग हम एक साथ करेंगे, आप चाहे तो अलग-अलग भी कर सकते हैं, बट यहाँ देखिए आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे, मैं इसलिए फिर बता रही हूँ। ऊपर से एक इंच निकाला है और ये नीचे वाला जो पार्ट है यानी बैक का जो पार्ट है वो मैंने पाँच इंच एक्स्ट्रा लिया है और ऊपर से भी एक इंच निकाल दिया है। अब इसके जो शोल्डर होगा वो मैं आठ इंच ले रही हूँ, तो एक इंच एक्स्ट्रा लेना है जितना भी हमारा नॉर्मल शोल्डर रहेगा। नेक विड्थ हम तीन इंच लेंगे इस तरह से और बैक नेक की जो लेंथ होगी वो बस हम एक से पौन इंच ले लेंगे और इसकी हल्की सी गोलाई दे देंगे। सो यहाँ से मैंने पौन इंच लिया है। अब जो फ्रंट वाला नेक होगा जिसमें हमने कॉलर लगानी है वो तीन इंच की गहराई लेंगे और यहाँ से भी तीन इंच पर एक बॉक्स बनाकर नेक की शेप दे देंगे। सो देखिए इस कॉर्नर से मैंने डेढ़ इंच के क्रॉस पर नेक की गोलाई दी है इस तरह से। सो ज़्यादा गहराई नहीं देनी है, हल्का सा वी शेप देना है। अब दोनों पार्ट की हमने अलग-अलग कंधी डाउन करनी है। तो कंधी डाउन करने के लिए हम आधा से पौन इंच पर नीचे तक मार्क करेंगे। तो दोनों में अलग-अलग मार्क करना है और इस तरह से जो इनके नेक की चौड़ाई है यहाँ लाकर हमने तिरछा करके मिला देना है। सो ये हमारे शोल्डर डाउन हो गए हैं। अब ऊपर देखिए ये एक इंच तो हमारा जो एक्स्ट्रा निकाला है ये कंधी ज्वाइंट करने में चला जाएगा। उसके बाद आर्महोल की जो लेंथ है वो मैं साढ़े सात इंच ले रही हूँ, तो नॉर्मल से लगभग आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है।
क्योंकि ये लूजिंग में रहेगा। इसके बाद हमने अपने बस्ट का जितना भी हम अपना नॉर्मल कुर्ती पर फोर्थ पार्ट लगाते हैं उसमें हमें एक इंच प्लस कर लेना है। फिर से मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि ये जो कोट सेट हैं ये लूजिंग में रहते हैं, इसलिए एक इंच की लूजिंग लेकर हमने मार्क करना है फिटिंग का। और आगे की तरफ हम डेढ़ इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे। अब फ्री हैंड से हम पहले बैक आर्महोल की शेप देंगे और पॉन से एक इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्महोल की शेप देंगे। इसके बाद हमने शोल्डर पर इंच टेप रखना है यहाँ से और अपने कमर की लेंथ लेनी है, तो मैं यहाँ पर पंद्रह इंच ले रही हूँ। और फिर से हमने कमर पर एक इंच एक्स्ट्रा लेना है, जैसे हमने बस्ट पर लिया था, तो कमर का फोर्थ पार्ट प्लस एक इंच ले लेना है। तो नॉर्मल कुर्ती पे मैं साढ़े आठ इंच मार्क करती हूँ और कोट सेट में मैंने साढ़े नौ इंच पर मार्क किया है। आगे से भी डेढ़ इंच का मार्जिन लेकर दोनों को मिला देंगे, तो एक हमारा कटिंग का मार्क होगा और एक हमारा फिटिंग का मार्क होगा। अब देखिए इसका जो बॉटम की चौड़ाई है वो फ़िलहाल 18 इंच है, क्योंकि दो इंच हमने फोल्ड कर दिया था। सो इसके लिए आप 18 से 20 इंच तक ले सकते हैं। सो यहाँ भी हम नीचे वाले पार्ट में 18 इंच पर मार्क कर लेंगे। इसके बाद यहाँ से ऊपर की तरफ तीन इंच पर मार्क करेंगे और इन दोनों पॉइंट को इस तरह से मिला देंगे। सो यहाँ आप स्केल का भी हेल्प से कर सकते हैं और इंची टेप से भी। इसके बाद नीचे का जो घेरा है उसमें हमने गोलाई दे देनी है इस तरह से, और जो हमारा नीचे वाला यानी बैक वाला पार्ट है इसमें हमने कुछ इस तरह से गहराई देनी होगी, यहाँ लाकर मिला देना है। सो इस तरह से हमारे जो घेरे हैं वो हाई लो में आएंगे। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। सो देखिए कटिंग इसकी कर ली हमने, और ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इसमें से हम अपनी कॉलर, कफ और जो फ्रंट की पट्टी है वो आराम से बन जाएगी। इसके बाद ये फिटिंग का जो मार्क है यहाँ पर नॉचेस लगा लेंगे, और यहाँ पर भी जो हमने दो इंच फोल्ड किया था यहाँ पर हमने नॉचेस लगा लेना है। इसके बाद जो फ्रंट वाला नेक है इसकी कटिंग कर लेंगे। सो अच्छे से बराबर मिलाकर रखना है और उसके बाद हमने इसकी कटिंग करनी है। कटिंग करने के बाद यहाँ भी हमने एक छोटा सा नॉच लगा लेना है दो इंच पर। तो यहाँ आकर हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है।
इसके बाद हमने इसके आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेनी है।
अब हमने स्टिचिंग करनी है, तो उसके लिए मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये बैक वाला पार्ट है। सो बैक वाला जो पार्ट है वो एक पीस में रहेगा। अब इसको हम साइड में रख देंगे एंड ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है, ये हमारे दो पीस है फ्रंट के। अब फ्रंट वाले पार्ट में हमने जो कॉलर बनानी है और बटन कांच पट्टी के लिए अलग से पट्टी ऐड करनी है वो हम देख लेंगे। तो उसके लिए देखिए ये मेरे पास जो प्लाजो में से फैब्रिक बचा है वो मैंने ले लिया है ताकि मुझे कोई अलग से जॉइंट ना लगाना पड़े। अब हमने इस फैब्रिक में ये फ्यूजिंग पेपर पेस्ट कर लेना है। सो फ्यूजिंग पेपर की जो लंबाई है वो हम अपनी शर्ट का जो फ्रंट पार्ट है उसकी लेंथ के हिसाब से लेंगे। जितनी भी लेंथ है उससे एक इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। सो गाइज़ ये जो फ्यूजिंग पेपर है एक साइड से इसमें ग्लू रहता है। सिंपली इसके ऊपर हमने कपड़े की सीधी साइड रखनी है।
सीधी साइड ऊपर रहेगी और उसके ऊपर हमने यहाँ पर आयरन करके अच्छे से इसको पेस्ट कर लेना है। सो इस तरह से देख सकते हैं आप, मैंने आयरन करके पेस्ट कर लिया है। बाकी जो फ्यूजिंग पेपर है वो कट करके निकाल दिया है। अब इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से ये बारह इंच है और इस तरह से ये थर्टी सेवन इंच है, यानी छत्तीस इंच पर हमने अपना फ्रंट का पार्ट लिया था लेंथ में, तो इसको एक इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। इसके बाद इसको डबल फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से ये छः इंच है। अब यहाँ से इसकी जो लंबाई है वो हम तेरह इंच के अराउंड ले लेंगे और यहाँ से हम तीन इंच लेंगे और ये तीन इंच अब हमने नीचे तक कर देना है इस तरह से। सो गाइज़, ये आपका जो फ्रंट पार्ट है जितना लेंथ में होगा उसी के हिसाब से ये फ्यूजिंग पेपर आ जाएगा और ऊपर की साइड में हमने ये शेप देकर अब इसकी कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद अब हमने इसको बीच में से भी कट कर लेना है, इसको दो में डिवाइड करते हुए इस तरह से। तो देखिए ये हमारे दो पीस कट हो चुके हैं। अब हमने इस पर एक सिलाई करनी है, आप सिलाई भी कर सकते हैं या आयरन भी। सो जिधर हमने गोलाई दी है इस साइड में आधा इंच कपड़े को फोल्ड करते हुए या तो आप आयरन कर लीजिए या फिर आप डायरेक्ट सिलाई कर लीजिए। सो यहाँ पर इस तरह से मैंने आयरन कर लिया है आधा इंच कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए। अब हमने अपने फ्रंट के दोनों पार्ट लेने हैं, ये देखिए, और इनकी सीधी तरफ ऊपर रहेगी। इसके बाद हमने अपना ये पेस्टिंग पेपर जो फैब्रिक पर पेस्ट किया है इसको हमने इसके ऊपर इस तरह से रख लेना है और यहाँ से हम आधा इंच का दबाव लेते हुए यानी सीधी साइड में यहाँ से सिलाई कर देनी है। तो सिलने के बाद ये देख सकते हैं आप, ये कुछ इस तरह से रहेगा। तो दोनों की सीधी साइड हमने मिलाते हुए आधा इंच का दबाव लेकर सिलाई कर दी है। इसके बाद अब हमने इस पर आयरन करनी है ताकि जो हमने अलग से पट्टी लगाई है ये सिलाई की तरफ से अच्छे से सेट हो जाए। और यहाँ से जो हमारे नेक की गोलाई है वो भी कट कर लेंगे, क्योंकि हमने फ्रंट का जो दोनों पार्ट थे उसमें नेक की कटिंग पहले ही कर ली थी। आप इस की कटिंग बाद में भी कर सकते हैं, पट्टी लगाने के बाद भी, तो दोनों की कटिंग बराबर ही होगी इस तरह से। तो सिंपली अब हमने अंदर की तरफ रॉन्ग साइड में फोल्ड करते हुए यहाँ से आयरन कर लेनी है। आयरन करने के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा इस तरह से। इसके बाद हमने बैक वाला पार्ट लेना है और इसके ऊपर ये दोनों पार्ट रखने हैं, दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी। अब हमने इसकी कंधियाँ ज्वाइन करनी है, तो सिंपली यहाँ से हम आधा इंच का दबाव लेंगे और दोनों कंधियों को स्टिच कर देंगे। दोनों कंधियाँ स्टिच करने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेंगी, ये देख सकते हैं आप। सिर्फ हमने कंधियाँ ज्वाइन की हैं और ये नेक में जो पट्टी लगाई है इसको हमने अलग रखा है। अब हमने कॉलर का मेजरमेंट लेना है, तो कुछ इस तरह से हाफ में फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ जो हमारा सिलाई है, जहाँ से हमने पट्टी लगाई है, ये जो सिलाई वाला पार्ट है इनको एक दूसरे के सामने रखना है और इस सिलाई से आगे की तरफ हम डेढ़ से दो इंच पर एक मार्क कर लेंगे।
अगर आप कॉलर ज़्यादा ब्रॉड चाहते हैं तो आप दो ढाई इंच भी ले सकते हैं, बट मैंने इसको दो इंच पर, डेढ़ इंच पर मार्क किया है। अब डेढ़ इंच के बाद हमने कॉलर का मेजरमेंट लेना है। सो यहाँ से कॉलर की जितनी भी गोलाई आएगी वो चेक कर लेंगे। तो कॉलर की जो गोलाई है वो आप इस तरह से भी ले सकते हैं। मेरा आठ इंच आया है। सो डेढ़ इंच के बाद जितना भी आएगा आप इस तरह से कॉलर की गोलाई डायरेक्ट ले सकते हैं। तो सिंपली हमारा जो कॉलर का राउंड है वो डबल फोल्ड करने के बाद आठ इंच आया है, यानी फुल राउंड हमारा कॉलर की सोलह इंच है। अब देखिए कॉलर बनाने के लिए हमने फैब्रिक को फ्यूजिंग पेपर पर पेस्ट कर लेना है। सो यहाँ पर मैंने कपड़े को फिर से फ्यूजिंग पेपर पर पेस्ट कर लिया है। ओपन करने के बाद इसकी जो चौड़ाई है वो आठ इंच है और हाफ में फोल्ड करने के बाद इसकी जो चौड़ाई है वो चार इंच है, यानी चार इंच पर हमारे कॉलर की ऊंचाई रहेगी। और कॉलर की लंबाई देखिए हमने आठ इंच का मेजरमेंट लिया था, बट इसकी जो कटिंग है वो साढ़े आठ इंच होगी। तो यहाँ से साढ़े आठ इंच को हम ऐसे करके डबल कर लेंगे, उसके बाद जो एक्स्ट्रा है वो हम कट कर लेंगे। सो अब आपकी कॉलर का जितना भी गोलाई आई है उसमें हाफ इंच प्लस करते हुए इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लेना है। अब बंद वाली साइड से आगे की तरफ साढ़े तीन इंच पर मार्क करेंगे और जो हमारी खुली साइड है यहाँ से सवा इंच पर मार्क करेंगे ऊपर की तरफ। अब इन दोनों मार्क को हमने गोलाई देते हुए इस तरह से मिला लेना है, इस तरह से। इसके बाद हमने ऊपर की तरफ लगभग दो पॉइंट पर एक मार्क करना है, यानी क्वार्टर इंच पर, और इस वाले मार्क को हम पीछे बंद वाली साइड में मिला देंगे इस तरह से। सो गाइज़ यहाँ आकर मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं की है सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो लीजिए इसी के साथ हमारी जो कॉलर है वो उसकी कटिंग हो गई है। अब कॉलर की दो साइड हैं, एक लगभग हमारी बिल्कुल सीधी साइड है ये वाली जहाँ से हम कटिंग कर रहे हैं, और एक जो साइड है वो नीचे से गोलाई वाली साइड है ये वाली। यहाँ हमने बंद वाली साइड में एक छोटा सा नॉच लगा लेना है। तो यहाँ पर मैं मार्क भी कर रही हूँ दोनों साइड में। अब देखिए जहाँ पर हमने ये मार्क यानी नॉच लगाया है, ये वाला जो पार्ट है ये हमारा बैक नेक के सेंटर में मिलेगा। सो इसको हमने ध्यान से पीछे की तरफ रखना है। अब देखिए स्टिचिंग कैसे करनी है वो देख लेते हैं। दोनों की जो राइट साइड है वो अंदर रखेंगे और जो हमारी सीधी साइड है ऊपर से और साइडों से, ये तीनों साइड हम आधा इंच का दबाव लेकर एक सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद इसको हमने सीधी तरफ टर्न कर लेना है। सो ये हमारी जो कॉलर है वो इस तरह से रेडी हो जाएगी। इसके बाद इसके जो कॉर्नर है वो हम सीज़र की हेल्प से अच्छे से निकाल लेंगे। आप इसके कॉर्नर गोलाई में भी बना सकते हैं और इस तरह से शार्प करके भी बना सकते हैं। सो इसी के साथ हमारी कॉलर स्टिच हो गई है। अब लगाने के लिए देख लेते हैं। अब हमने अपना नेक लेना है। सो जो हमने सेंटर का मार्क किया था कॉलर में, ये वाला, ये बैक नेक का जो सेंटर है यहाँ पर हमने रख लेना है और पिन के साथ इसको सिक्योर कर देंगे।
इसके बाद हमने इस साइड से चेक करते हुए इसको बराबर लेकर जाना है आगे की तरफ, और ये जो कॉलर है ये हमारी उसी नॉच पर आ जाएगी जो हमने डेढ़ इंच की दूरी पर लगाया था। अब यहाँ भी हम पिन लगा देंगे। सेम इसी तरह से यहाँ भी चेक करते हुए हमने दूसरी साइड में जो डेढ़ इंच का नॉच है यहाँ लाकर पिन लगा देनी है। सो आप समझ गए होंगे जितना हमने पिन लगाई है, बस यहाँ लाकर हमने इसको इस तरह से सिल देना है। तो देखिए कॉलर मैंने कुछ इस तरह से सिल दी है। सिलने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगी। अब देखिए जो हमने अलग से पट्टी लगाई थी उसको हमने यहाँ सिलाई से हाफ में फोल्ड करना है और जो नेक की गोलाई है यहाँ रखते हुए सिलाई लगा देनी है। सिलाई का जो दबाव है वो हम उतना ही लेंगे जितना हमने कॉलर लगाते हुए लिया था। सो इस तरह से ये जो हमारी सिलाई है वो लग जाएगी। सिलाई लगाने के बाद अब हमने इसमें छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं क्योंकि ये गोलाई में है। आगे की तरफ ये जो तिरछा है ये भी हमने कट करके सीधा कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर थोड़ी-थोड़ी दूरी पर हम कट लगा लेंगे। तो दोनों साइड में इसी तरह से कट लगाने हैं। जब ये रॉन्ग साइड में जाएगा तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ आएगा। इसके बाद इसको हम इस तरह से रॉन्ग साइड में टर्न कर देंगे एंड सीज़र की हेल्प से इसके जो कॉर्नर है वो निकाल लेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं आप, ये हमारी डबल कॉलर बन चुकी है। जब हमने इसको अंदर की तरफ टर्न किया और साथ ही साथ जो हमारी बटन और कांच पट्टी है वो भी हमारी यही बनेगी। सो गाइज़ वीडियो में काफ़ी चीज़ें थी जो डिटेल में बतानी थी, इसलिए वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई है। एंड uh, कुछ लोग जो बिगनर हैं मे भी उनको कुछ चीज़ें समझ नहीं आई होंगी क्योंकि ये ब्लैक कलर है। इन केस आपको इसमें से कुछ चीज़ समझ नहीं आई है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं सेम पैटर्न लाइट कलर में बनाऊंगी जिसमें आपको क्लियरली एक एक चीज़ समझ आ जाएगी। सो मेरे क्लाइंट को बिल्कुल यही पैटर्न चाहिए था इस कलर में, सो मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर कर दूं। तो देखिए ये हमारी जो पट्टी है वो लग चुकी है। अब हमने इस पर एक सिलाई कर लेनी है। तो सिलाई यहाँ से हमने यहाँ तक कर लेनी है। आप इस पर तुरपाई भी कर सकते हैं, बट अगर आप सिलाई करेंगे इस तरह से तो ज़्यादा सही रहेगा। तो ये सिलाई है ये मैंने देख ही सकते हैं आप, ऊपर नेक से स्टार्ट की थी और इसको यहाँ नीचे ला लाकर एंड कर दिया है। तो दोनों साइड में हमने बिल्कुल इसी तरह से ये सिलाई कर ली है। अभी पट्टी अंदर की तरफ सिक्योर हो गई है। इसके बाद अब मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप इसको फ्रंट से यानी बटन वाले स्टाइल में रखना चाहते हैं ओपन, तो मेरी तरह से भी कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसको बीच में सिलाई भी लगा सकते हैं, नेक की जी लेंथ छोड़ते हुए सात से आठ इंच। उसके बाद यहाँ से आप सिलाई लगा सकते हैं और नीचे भी थोड़ा सा ओपन कर सकते हैं, तो आपका ये पूरा बंद हो जाएगा। ऊपर से आप बटन वटन लगा सकते हैं, बट मैं इसको ओपन करके कांच बटन अलग से लगाऊंगी, तो मैं सिंपली इसमें साइड से फिटिंग लगा दूंगी। फिटिंग के मार्क हमने ऑलरेडी कर लिए हैं।
आ, कमर तक फिटिंग हमारी वही आएगी और नीचे हम हल्का सा कम करते हुए नीचे तक ले जाएंगे। फिटिंग करने के बाद अब हमने इसका घेरा भी फोल्ड कर लेना है। तो क्वार्टर इंच डबल फोल्ड करते हुए हम घेरा फोल्ड कर लेंगे। सो इस तरह से आप देख सकते हैं फिटिंग लगा ली है हमने और घेरा फोल्ड कर दिया है। फ्रंट के जो दोनों पार्ट हैं ये एक इंच एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होकर आएंगे। सो यहाँ से जो एक इंच पट्टी एक दूसरे के ऊपर चढ़ी है यही हमारी काज बटन पट्टी होगी। इसके बाद देखिए स्लीव बनाने के लिए स्लीव तो हमने ऑलरेडी कट कर ली थी। अब स्लीव का जो हमारा किनारी है यानी जो स्लीव की मोरी है यहाँ पर मैंने बड़ी चाल करके सिलाई लगा दी है। अब कोई भी एक धागा खींचकर इसमें छोटे-छोटे गैदर्स बनाएंगे। गैदर्स हम अपनी कलाई के हिसाब से बनाएंगे, जितनी भी हमें कलाई की फिटिंग रखनी है उससे दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ग्यारह इंच पर ये गैदर्स बनाए हैं। नौ इंच के अराउंड मैं अपनी जो कलाई की फिटिंग है वो रखूँगी। इसके बाद हमने कफ बनाने के लिए फ्यूजिंग पेपर को कपड़े पर पेस्ट कर लिया है। कपड़े की चौड़ाई साढ़े सात इंच है और फ्यूजिंग पेपर की चौड़ाई तीन इंच है। कफ मुझे तीन इंच लगाना है तो आगे की तरफ ये तीन इंच बढ़ जाएगा और स्लीव में से एक इंच मार्जिन का चला जाएगा, तो लगभग हमारा साढ़े बाईस इंच के अराउंड ये स्लीव रेडी हो जाएगी। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्यूजिंग पेपर के एक साइड में आधा इंच कपड़े को मैंने फोल्ड किया है और दूसरी साइड से भी आधा इंच है। और कफ की जो लंबाई है वो मैंने ग्यारह इंच ली है। नौ इंच पर हमारी फिटिंग आ जाएगी गोलाई और दो इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। तो लीजिए इस तरह से फोल्ड करके मैं आपको दिखा देती हूँ। साढ़े चार इंच पर हम फिटिंग लगाएंगे यानी नौ इंच की गोलाई और आगे की तरफ हमारा ये एक इंच मार्जिन आ जाएगा। अब हमने स्लीव की रॉन्ग साइड में ये कफ का जो फैब्रिक है ये रखना है और यहाँ पर हमने आधा इंच का दबाव लेकर इस तरह से सिल देना है। इसके बाद इसको सीधी तरफ टर्न करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हमने इसमें साइड की फिटिंग लगा लेनी है। जितनी भी हमारी जो शर्ट का आर्म होल है उसके आर्म होल के बराबर दोनों स्लीव की फिटिंग लगा देनी है। अब हमने इसको सीधा कर लेना है और इसके बाद लास्ट में हम अपनी स्लीव के साथ इसको यानी टॉप पार्ट के साथ इसको सिल देंगे। इस तरह से दोनों का आर्म होल हम बराबर ही रखेंगे। आप कंधी जॉइन करने के बाद यानी फिटिंग से पहले भी दोनों स्लीव लगा सकते हैं। तो इस तरह से देख सकते हैं आप हमने स्लीव लगा ली है। अब हमने देखिए जो बटन लगाने हैं उसके लिए पहले हम मार्किंग कर लेंगे। तो मार्किंग मैं नीचे से ऊपर की तरफ करूँगी तो पहले अच्छे से मिलाकर यहाँ नेक की साइड में एक पिन लगा दूँगी इस तरह से। अब ये बराबर रहेगा और नीचे का जो हमारा पट्टी है वो भी ऊपर के बिल्कुल बराबर ही है। अब चार फिंगर के गैप से मैं यहाँ पर मार्क कर रही हूँ और जहाँ पर हम मार्क करेंगे यहीं पर हमारे काज बनेंगे और नीचे वाली पट्टी में हम बटन लगा देंगे। सो यहाँ लाकर मैंने लास्ट बटन का एंड किया है।
अब जो हमारा बटन है वो नीचे की तरफ आएंगे और ये जो ऊपर हमने मार्क किया है यहाँ पर ये इस तरह से काज बनेंगे। सो गाइस, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज़ में काज बटन लगाने की ऐसे मशीनें होती हैं। सो बहुत ही स्पीडली काम होता है, घंटों का काम मिनटों में ये मशीनें कर देती हैं। अगर आपको इस मशीन की डिटेल वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर देना, जिसमें मैं आपको इसकी डिटेल वीडियो कांच के और बटन के साथ बनाऊंगी। सो यहाँ पर मैंने अलग से थोड़ी सी वीडियो शूट कर ली थी। काफ़ी लोग बोलते हैं कि आपने कांच बटन नहीं दिखाए, तो मैं अक्सर इस तरह से कांच बटन फैक्ट्री में ही कराती हूँ। एंड बटन लगाने की भी टेक्निक आप देख सकते हैं, बहुत ही सुपर इजी और फास्ट है। सो जिस कलर के चाहो आप अपने यहाँ पर बटन भी लगवा सकते हैं। चार्जेस भी बहुत कम लेते हैं ये, बस ट्वेंटी रुपीज़ में पूरा जो आपका शर्ट होगी उसका फ्रंट कफ जहाँ भी आपको जितना भी रिक्वायर है वो फुल उसमें लगा देंगे बटन काज, बस ट्वेंटी रुपीज़ का राउंड लेते हैं। तो लीजिए, बहुत कम टाइम और बहुत कम पैसों में हमारे काज बटन लग गए हैं। अब आप देख सकते हैं बटन बिल्कुल सेंटर में लगाए हैं और काज भी बिल्कुल इसी तरह से जहाँ पर हमने मार्क किए थे उन्होंने वहीं पर ही काज बटन किए हैं। तो जी इसी के साथ हमारा coat collar cord set top ready हो चुका है। एंड काफ़ी टाइम बाद आज की ये जो वीडियो है लंबी हुई है, वरना मैं कोशिश करती हूँ वीडियो की जो लेंथ है वो कम रखूँ, बट कभी-कभी चीज़ों को डिटेल में बताने के लिए टाइम लगता है। सो फ्रेंड्स, इसके साथ जो मैंने पैंट बनाई है उसका वीडियो मैंने पोस्ट नहीं किया, क्योंकि मैं कई बार इसका जो पैंट का वीडियो है वो अपने सेकंड चैनल ज़ैदी ट्यूटोरियल पर पोस्ट कर चुकी हूँ। सो अगर आप इस पैंट की कटिंग स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो उसका वीडियो आपको इसी वीडियो के first pin comment, description box and screen पर मिल जाएगा। सो वहाँ से आप इसकी वीडियो देख सकते हैं।